हैं। फर्स्ट है हमारा सुल्तान और सल्तनत। सबसे पहले हमें जानना होगा सुल्तान किसे कहा जाता था और सल्तनत किसे कहा जाता था। सन 1200 से 1526 के दौरान उत्तर भारत के विशाल भूभाग पर शासन करने वाले शासकों को सुल्तान तथा उनके शासनकाल को सल्तनत के नाम से जाना गया। तो सुल्तान किसको बोला गया? जिन्होंने सन 1200 से 1526 तक शासन करा था दिल्ली पर, ठीक है, उत्तर भारत के विशाल भूभाग में, खास तौर से दिल्ली पर, तथा उनके शासन काल को, उनका जो टाइम पीरियड था जैसे सन 1200 से 1526, उसको ही सल्तनत के नाम से जाना गया। और ये शासन मूलतः तुर्क तथा अफगान मूल के थे। जो ये शासन करने आए थे, जो ये रूलर थे, कौन थे? तुर्क थे और अफगान मूल के थे। इन्होंने 300 साल तक राज किया, जिनमें पांच वंशों ने राज किया था। तो 300 साल तक राज तो किया था, पर कितने वंशों ने किया था? पांच वंश आए थे एक एक करके। सबसे पहले है gulam vansh यानी मामलुक वंश, ठीक है, इन्होंने 1206 से 1290 ईस्वी तक शासन करा। फिर आए खिलजी वंश, 1290 से 1320 ईस्वी तक शासन करा। फिर आए तुगलक वंश, जिन्होंने 1320 से 1412 ईस्वी तक शासन करा। फिर आए सैयद वंश, जिन्होंने 1412 से 1451 ईस्वी तक शासन करा। फिर आए लोधी वंश, जिन्होंने 1451 से 1526 ईस्वी तक शासन किया। इससे पहले हम और आगे की कुछ बातों को जानेंगे। जो ये मामलुक वंश के स्टार्ट होने से पहले कुछ बातों का जानना जरूरी है, जैसे कि उनसे पहले कौन-कौन सी घटनाएं हुई थी। तो वो है भारत पर अरब आक्रमण, जो कि सन बारह सात सौ बारह से बारह सौ ईस्वी के बीच में हुआ। उनके आने से पहले, मामलुक वंश या gulam vansh स्टार्ट होने से पहले क्या हुआ? सातवीं शताब्दी में अरब में इस्लाम धर्म का उदय हो गया। इसकी स्थापना पैगंबर मोहम्मद साहब ने की थी। तो सातवीं शताब्दी में अरब इस्लाम धर्म का उदय हो रहा था और इसकी स्थापना कर दी थी पैगंबर मोहम्मद साहब ने। और आठवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में उत्तर पूर्वार्ध में भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र पर अरबों ने आक्रमण किया। और भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में किन्होंने आक्रमण कर दिया था? अरबों ने। एक तरफ तो इस्लाम धर्म का उदय हो रहा था, दूसरी तरफ भारत पर आक्रमण किए जा रहे थे अरबों की तरफ से। सन 712 में भारत पर किए गए आक्रमण का नेतृत्व उम्मयद खलीफा के सेनापति मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि सन 712 में किसने आक्रमण किया था? उम्मयद खलीफा के सेनापति मोहम्मद बिन कासिम ने किया था आक्रमण। भारत पर आक्रमण का उद्देश्य अरब राज्य का विस्तार था। भारत पर आक्रमण करने का उद्देश्य क्या था उनका? अरब राज्य का विस्तार करना। वो चाहते थे कि अरब राज्य का विस्तार हो जाए, इसलिए उन्होंने भारत पर आक्रमण किया। 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया और दाहिर को पराजित कर दिया। और 712 में 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया और दाहिर को पराजित कर दिया उसने। फिर क्या हुआ? अरबों ने बड़ी मात्रा में जान बचाकर भाग रहे सैनिकों को मार डाला। जो सैनिक इस आक्रमण के द्वारा जान बचाकर भाग रहे थे, उनको भी अरबों ने बड़ी मात्रा में सैनिकों को मार दिया था। ठीक है, तो ये बात क्लियर होती है। फिर उसके बाद महमूद गजनी के बारे में पढ़ेंगे, जो कि सन 1000 से 1026 ईस्वी तक रहे। उन्होंने महमूद गजनी ने भारत पर वहां से 17 बार आक्रमण किया था। तो महमूद गजनी ने कितनी बार आक्रमण किया था भारत पर? 17 बार। महमूद गजनी गजनी वंश का संस्थापक था। तो गजनी वंश का संस्थापक कौन था? महमूद गजनी। और तुर्की गुलाम सेनापति भी था। वह सुबुक्तगीन का पुत्र था। महमूद गजनी पिता को मारकर उनकी गद्दी पर बैठा था नौ सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में, ईसा में, ईसा पूर्व में नहीं है ये, 1998 ईस्वी में। तो महमूद गजनी ने अपने पिता को ही मार दिया था गद्दी पर बैठने के लिए। उसके पिता का नाम था सुबुक्तगीन और गजनी वंश की उसने स्थापना करी थी। किसने करी थी? महमूद गजनी ने। महमूद गजनी ने भारत पर पहला युद्ध 1001 ईस्वी में हिंदू शासक जयपाल के विरुद्ध लड़ा था। महमूद गजनी ने भारत का पहला युद्ध किसके लिए, किसके विरुद्ध लड़ा था? हिंदू शाही शासक जयपाल के विरुद्ध। गजनी वंश के कुछ शासकों का नियंत्रण पंजाब तथा सिंध के कुछ हिस्सों में था, जो 1135 तक चलता रहा। और जो गजनी वंश के कुछ शासक का नियंत्रण कहाँ चलता रहा? पंजाब तथा सिंध के कुछ हिस्सों में। कब तक चलता रहा? 1135 तक। इन आक्रमणों ने भारत की रक्षा नीतियों की दुर्लभता को उजागर कर दिया। इन्हीं आक्रमणों से पता चल गया कि भारत की जो रक्षा नीति है बहुत ही ज्यादा दुर्लभ है, यानी कि ज्यादा अच्छी खासी नहीं है। उन पर आक्रमण आसानी से किया जा सकता है, उन पर उन पर हुकूमत की जा सकती है। और भविष्य में तुर्कों द्वारा आक्रमण के लिए भी रास्ते खोले, इसलिए रास्ते खोल दिए, उनको पता चल गया उनकी नीति जो रक्षा नीति है वो कमजोर है, इसलिए अफगानी और ये अरब ये सारे आक्रमण यहाँ पर करने लग गए।
फिर महमूद गजनी के बाद आया मोहम्मद गौरी, जिसका नाम था शहाबुद्दीन मोहम्मद। ये दोनों ही नाम इनके हैं। ग्यारह से 1206 ईस्वी तक शासन किया गया था मोहम्मद गौरी द्वारा। सन ग्यारह में मोहम्मद गौरी, जिसका नाम था शहाबुद्दीन मोहम्मद, महमूद गजनी की गद्दी पर बैठ गया। महमूद मोहम्मद गौरी भारत में स्थायी शासन के मकसद से भारत पर आया था। वो चाहता था मोहम्मद गौरी कि भारत पे एक परमानेंटली क्या कर ले, रूल करे, स्थायी शासन करे अपना। उसने विंध्याचल पर्वत के उत्तर में स्थायी तुर्क साम्राज्य की स्थापना की। उसने क्या करा, विंध्याचल पर्वत के उत्तर में स्थायी तुर्क साम्राज्य की स्थापना भी कर दी। फिर आते हैं मोहम्मद गौरी के पांच आक्रमण जो मोहम्मद गौरी द्वारा जीते गए और कुछ हारे गए। उनमें से पहला आक्रमण था 1175 में, जो कि मुल्तान पर किया गया था। मुल्तान आप मैप में देख सकते हैं, मुल्तान यहाँ पर है, ठीक है। तो 1175 में मुल्तान पर आक्रमण करा था। मुल्तान के उस समय जो राजा थे वो थे मुंगराज। यहाँ पर परिणाम क्या हुआ, मोहम्मद गौरी मुल्तान को मुंगराज से जीत गया। फिर 1178 में 1178 में माउंट आबू के राजा जो थे भीमदेव द्वितीय थे, इनसे लड़ाई करी मोहम्मद गौरी ने, पर इससे वो हार गया। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराई का प्रथम विश्व युद्ध हुआ, इसमें पृथ्वीराज चौहान से वो हार गया और तराई के द्वितीय विश्व युद्ध में पृथ्वीराज चौहान से जीत गया, ठीक है। ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर में लड़ाई हुई और जयचंद्र से वह जीत गया। तो ये मोहम्मद गौरी के आक्रमण थे जिसमें वो उसने तीन में जीत हासिल करी थी और दो में वो हार गया था। यहाँ से।